हाँ लंबी पूछताछ की हमारी टीम ने और अभी ज़रूरत पड़ेगी तो दोबारा भी पूछताछ करेंगे। बेसिकली वही सवाल हैं जो ऑलरेडी Sukesh Chandrashekhar वाले केस में ED ने उनको चार्जशीट भी किया, तो वो सारी चीज़ें हमें अपने केस में, जो मकोका का केस है, उसके दौरान उसकी पूछताछ हुई है और जो प्रोसीड्स ऑफ क्राइम Sukesh के थे उनको Jacqueline ने किस प्रकार यूज़ किया है, क्या gifts लिए हैं, उन्हीं सब issues पे पूछताछ हुई।
सर, आज Pinky Irani भी को बुलाया था, जो मीडिएटर थी इन दोनों के बीच की, आमने सामने बिठा के पूछताछ की गई, किस तरह से रहा सवाल जवाब का सिलसिला?
हाँ, Pinky Irani का तो मेन रोल रहा है इनको इंट्रोड्यूस करने में, जितनी भी actress वगैरह रही हैं Sukesh को, और वही मीडिएटर रही है बीच में gifts वगैरह प्रोवाइड करने में। तो बेसिकली उसकी आवश्यकता इसलिए पड़ी थी कि कुछ कॉन्ट्रडिक्शंस थे उसके बयानों में, तो इनको आपस में कन्फ्रंट कराना ज़रूरी था। उस कन्फ्रंटेशन के लिए उसको बुलाया गया था।
आ, सर, क्या Jacqueline को दोबारा सम्मन दिया गया है बुलाने के लिए या अभी इन्वेस्टिगेशन?
हाँ, कुछ चीज़ें रह गई हैं अधूरी, तो उसके लिए हम उसकी मूवी शेड्यूल या शूटिंग शेड्यूल को देखते हुए दोबारा एक बार बुलाएंगे और Pinky को भी बुलाना पड़ेगा दोबारा, और उसके आधार पे हम आगे फैसला करेंगे कि किस तरफ इनका बयान, जिस प्रकार के बयान आ रहे हैं और किस तरह का रोल इनका रहा है इस केस में, उस पर आगे हम डिस्कशन के बाद किसी नतीजे पे पहुँच पाएंगे।
सर
Nora को हमने कल बुलाया है, उसका कारण ये है कि Pinky Irani अभी आई हुई है, तो कुछ कॉन्ट्रडिक्शंस आ रहे हैं इनके स्टेटमेंट्स में, तो दोनों को कन्फ्रंट कराने के लिए और क्या सच है उसको उगलवाने के लिए कल Nora को बुलाया गया और Pinky भी साथ में रहेगी, दोनों का इंट्रोगेशन होना है कल।
सर, Nora से पहले भी पूछताछ हो चुकी है, तो क्या किस तरह से उसके बयान रहे, क्या वो आप सहमत थे उस वक्त जब पूछताछ की गई थी?
हाँ, मुझे लगता है कि बहुत सारी चीज़ें तो ठीक ही थी, कुछ एक दो चीज़ बची हुई हैं जिसको हमें क्लैरिफाई करना है, इसलिए दोबारा बुला के और Pinky के बयान के साथ उसको कोरोबरेट और कन्फ्रंट करना है, इसलिए बुलाया गया।
सर, आज Jacqueline से भी पूछताछ की गई है, तो क्या इन दोनों के बीच में Nora और Jacqueline में कोई संबंध?
नहीं नहीं, उसमें कोई नहीं, बीच में जो कंडुइट है वो तो Pinky ही है हर एक में, तो इनका आपस में कोई तालमेल नहीं है। Pinky ने ही सबको इंट्रोड्यूस किया था और Pinky का ही मेन रोल है, तो Pinky के ही बयानों में जो जहाँ जहाँ विरोधाभास आ रहा है वहाँ वहाँ पे इन लोगों को आपस में कन्फ्रंट करा के क्लैरिफाई करने के लिए दोबारा बुलाया जा रहा है।